Good morning students, class ninth Shemushi chapter number two आज हम स्टार्ट करेंगे। चैप्टर नंबर टू आपका पेज नंबर सेवन से स्टार्ट हो रहा है। अपनी बुक में page number page number seven आप ओपन कर लीजिए। स्वर्ण काकह, स्वर्ण का अर्थ होता है सोने का और काकह मतलब कौवा, क्रो। चैप्टर स्टार्ट करते हैं हम। प्रस्तुतो अयम पाठः श्री पद्मशास्त्रिणा विरचितं विश्वकथाशतकम् इति संग्रह कथा संग्रहात् गृहीतो अस्ति। प्रस्तुतो अयम मतलब यह दिया गया पाठ जो है, यह पाठ है जो श्री पद्म शास्त्रीणा श्री पद्म शास्त्री द्वारा रचित, विरचित मतलब रचित विश्व कथा शतकम विश्व कथा शतक जो उनका कहानी का संग्रह है, कथा संग्रहात गृहीतो अस्ति, लिया गया है। अत्र विविध राष्ट्रेषु व्याप्तानां शतं कथा शतं कथानां वर्णनम विद्यते। यहाँ विविध राष्ट्रों में व्याप्त मतलब जो अलग अलग देशों में हुई सौ कथाओं में से। अलग अलग राष्ट्रों में हुई सौ कथाओं में, सौ कथाओं का वर्णन किया गया है, लोक कथाओं का वर्णन किया गया है। ऐसा कथा वर्म वर्म जो है जगह का नाम है म्यांमार। देशस्य श्रेष्ठा लोककथा अस्ति। यह कथा म्यांमार देश की एक श्रेष्ठ लोककथा है। अस्या कथायां लोभस्य दुष्परिणामः तथा च त्यागस्य सुपरिणामः स्वर्णपक्ष काक माध्यमेन वर्णितो अस्ति। यह यह कथा जो है लोभ का मतलब लालच करने का दुष्परिणाम मतलब बुरे जो रिजल्ट्स होते हैं अगर हम लालच करते तो उसको और उसको त्याग करने के मतलब हम अगर उसको त्याग कर देते हैं तो उसका क्या अच्छा परिणाम होता है, इसका वर्णन इसमें किया गया है। चैप्टर स्टार्ट करते हैं हम। पुरा कश्चिन कस्मिंश्चित् ग्रामे एका निर्धना स्त्री वृद्धा स्त्री नव्यसत। किसी गाँव में, प्राचीन काल में किसी गाँव में एक वृद्ध स्त्री रहती थी या निवास करती थी। तस्या एका दुहिता विनम्रा मनोहरा च आसीत। चासीत मतलब च प्लस आसीत। तो उसकी एक बेटी, दुहिता मतलब बेटी, विनम्र मतलब पोलाइट और मनोहर मतलब मन को अच्छी लगने वाली एक बेटी थी। उसकी एक विनम्र और मनोहर बेटी थी। एकदा माता स्थल्याम तंडुलान निक्षिप्य पुत्रीम अदिश्यत। एक बार माता थाली में तांडुलान मतलब चावल को चावल को, को चावल को निक्षिप्य मतलब रख करके या दे करके पुत्री को कहती है, आदेश देती है। एक बार माता थाली में चावल रखकर पुत्री को देती है। सूर्य तापे तंडुलान खगे बेहो रक्ष की सूरज की रोशनी में चावल से पक्षियों की रक्षा करना। चावल मतलब चा, चावल को धूप में रखने के लिए कहती है और और कहती है कि इनकी पक्षियों से रक्षा करना। किंचित कालानंतरम एको विचित्र काको समुंकीय तस्या समीपम आगच्छन्। कुछ समय बाद एक विचित्र मतलब बिल्कुल अलग तरह का एक कौवा उसके पास में आता है। नेक्स्ट पेज पर आ जाइए, पेज नंबर एट। नेतादृशः स्वर्ण पक्षो रजत चंचु स्वर्ण काकस्त्या पूर्वम दृष्टः। ऐसा सोने का पक्षी जिसकी चोंच तो कैसी थी, रजत मतलब चांदी की, और स्वर्ण काकस्त्या मतलब जिसकी जो पंख थे वो कैसे थे, सोने के, और चोच जो थी वो चांदी की थी। उसने ऐसा ऐसा जो कौवा था वो पहले नहीं देखा था। तम तांडुलाम खादंत हस्तंच विलोक्य बालिका रोदित माँ बबता। वो क्या कर रहा था, वहां पर आकर उन चावलों को खा रहा था, तो उसे देखकर बालिका उसे क्या करती है, रोकती है। तम निवारयंती स प्रार्थित, और उसे प्रार्थना करती है कि तांडुलान म भक्ष्य, कि इन चावलों को मत खाओ। मदिया माता अतीव निर्धना वर्तते, मेरी माता बहुत ही गरीब है। स्वर्ण का पक्ष काकः प्रोवाच मा शचु, सोने का जो कौवा है वो कहता है कि माँ शचु मतलब तुम चिंता मत करो। सूर्योदया प्रागात ग्रामात् बहि पिप्पल वृक्ष मनु त्वया आगंत्यम, कि तुम सूर्योदय के बाद गांव के बाहर एक पीपल का वृक्ष है वहां पर आना। अहम तुभ्यम तांडुल मूल्यम दास्यामि, मैं तुम्हें तुम्हारे इस चावल का मूल्य दे दूंगा। प्रहर्षिता बालिका निद्रामपि न लेभे, और प्रहर्षिता मतलब कि खुशी की वजह से बा, जो बालिका है वो नींद भी नहीं लेती है। सूर्योदय पूर्वा, सूर्योदय होने से पहले ही सा तत्रोपस्थिता, और वहां पर पहुंच जाती है। वृक्षोपरि विलोक्य सा च आश्चर्यचकिता संजाता यत्र स्वर्णमय प्रसादो वर्तते। पेड़ के ऊपर देखकर वो आश्चर्यचकित हो जाती है, मतलब कि बहुत ही सरप्राइज हो जाती है कि कि वहां पर क्या होता है, एक स्वर्णमय प्रसादो मतलब एक सोने का महल होता है। यदा काकः शयित्वा प्रबुद्धस्ता तेन स्वर्ण स्वर्ण कागत कथितम हहो बाले त्वमागता तिष्ठ अहम त्वम कले सोपानमार्यामि। वो जब बालिका होती है, उस सूर्योदय से पहले ही वहाँ पर पहुँच जाती है और देखकर आश्चर्यचकित हो जाती है। जब वो जाती है तो वहाँ पर कौवा क्या होता है, सो रहा होता है और उसे देखकर बालिका को कहता है कि अरे बालिका, तुम आ गई, रुको मैं तुम्हारे लिए सीढ़ियाँ लाता हूँ। तत्कथय स्वर्णमय रजतम ताम्रमय, तुम बताओ सोने की लाऊं, चांदी की लाऊं या तांबे की लाऊं। कन्या अवदत अहम निर्धन मातुः दुहिता अस्मि। कन्या कहती है कि मैं एक गरीब माता की बेटी हूँ। ताम्र सोपाने आगच्छामि, मैं ए, मैं तांबे की जो सीढ़ियाँ हैं उन्हीं से आ जाऊँगी। परम स्वर्ण सोपाने सा स्वर्ण भवनम अगतत, लेकिन जो कौवा होता है वो उसके लिए सोने की सीढ़ियाँ लाता है और वो सोने की सीढ़ियों से महल में चढ़ जाती है। चिरकालम भवने चित्र विचित्र वस्तूनि संजितानि दृष्ट्वा सा विस्मयम गता। और थोड़ी देर बाद में वो महलों में, महल में अलग अलग तरह की जो चीज़ें देखती है उसे देखकर बहुत ही विस्मय हो जाती है, आश्चर्यचकित हो जाती है। श्रांताम ताम विलोक्य काकः अवदत। और आश्चर्यचकित उस बालिका को देखकर कौवा कहता है कि पूर्वम लघु प्रातराशः क्रियताम, कि पहले तुम नाश्ता कर लो। वद त्वं स्वर्ण थाल्याम भोजनम करिष्यसि वा रजत थाल्याम उत ताम्र थाल्याम, कि तुम किसमें भोजन करोगी, किसमें नाश्ता करोगी, सोने की थाली में या चांदी की थाली में या तांबे की थाली में। बालिका अवदत, बालिका कहती है कि ताम्र ताम्रस्थाल्याम एव अहम निर्धना भोजनम करिष्यामि, कि मैं गरीब हूँ, मैं तांबे की थाली में ही भोजन कर लूँगी। तदा सा आश्चर्यचकिता संजाता यदा स्वर्ण काकेन स्व स्वर्ण थाल्याम भोजनम परिवेशति। और जो आ, सोने का जो कौवा होता है स्वर्ण काका, वह आश्चर्यचकित हो जाता है कि ये इतनी गरीब है तो भी लालच नहीं कर रही है और किसमें कह रही है कि मुझे तांबे की थाली में ही भोजन करा दो, तो वो उसके लिए सोने की थाली में भोजन परोस कर लाता है। न एतादृशाम स्वादु भोजन माध्य बालिका खादवती, बालिका ने ऐसा स्वादिष्ट भोजन इससे पहले कभी नहीं खाया होता है। काको अवदत, कौवा कहता है कि बालिके अहम इच्छामि यत त्वं सर्वदा अत्रैव तिष्ठ, कि हे बालिका मैं चाहता हूँ कि तुम हमेशा के लिए यहीं रह जाओ। परम त्वं माता तु एकाकिनी वर्तते, लेकिन तुम्हारी माता भी क्या है, अकेली है। अतः त्वं शीघ्रमेव स्वगृहं गच्छ, इसलिए तुम जल्दी ही अपने घर चली जाओ। नेक्स्ट इसका यहाँ से हम इसको नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे इस चैप्टर को। इसको आपको रीड करना है और इसका अर्थ करना है। इसके वर्ड मीनिंग्स जो है आपको दे रखे हैं, ये आपको अपनी कॉपी में नोट डाउन करने हैं।